तो भाईया कहा जा रहे हैं हम लोग हम जा रहे हैं यहां पर राममगर से पस्तान करते हुए वेदो ग्यास मंदीर और अग्रिसर होते हुए तो बने रहे हैं और आज मैं आपको करूंगी एक्स्प्लोर बनारस को से ट्यून यह मौसी और मम्मी बार्गेनिंग करते हुए यह यह जैश्री मेरी भती जी आप देख सकते हैं मंदीर और यह लाइन यह लाइन देख सकते हैं आप तक लाइन है यह बहुत जादी लाइन जाद अंदर के दर्शन नहीं करवा पूंगी कि बहुत जादी भीड़ा है मेरे को मुबाइल रखना होगा अंद है हम इसके दर्शन करने के बाद मिलेंगे देख सकते हैं मैं आपको दिखा सकती यह यह बाबा बोले ना और यह भी अगर्शन कर लिए हैं कैसा लगा भी अगर्शन करके बहुत ही अच्छा लगा है ना जैश्री कुछ कहना चाहोगी मजा आया बहुत मजा आया अब हम उतर चुके हैं दूसरे जिगे जाने के लिए तो अभी हम हैं रामेश वरम में पहले तो मैंने वहां दुर्षन के आप कर रहे हैं रामीश वरम प्रीज रामनगर का प्रीज है ये अब हम जा रहे हैं जैसे कि शिवरात्री है तो अब हम लोग जा रहे हैं संकट मोचन और आपको पता है कि पनारस में संकट मोचन की बहुत मानिता है अगर नहीं पता है तो मैंने आपको पता दिया कि अगर आप पनारस आएं तो संकट जरूरा है और आप ये प्रीज देख सकते हैं और आप भोच्पुरी लैंग्वेज भी सुन सकते हैं ये रस्ता है संकट मोचन जाने का अब हम लोग पहुचने वाले हैं अल्मोस्ट बनारस और ये शिवरात्री पे ये देख सकते हैं तो अब हम लोग पहुच चुके हैं संकट मोचन आपको मैं दिखा दो बहुत हैं संकट मोचन और मैं बहुत एक्साइटीड हूं संकट मोचन जाने के लिए संकट मोचन में मोबाइल जम्मा हो जाता है तो मैं वहां पर वीडियो तो नहीं बना पाऊंगी मंदिर में पर जो भी मैं थोड़ा बहुत दिखा पाऊंगी वो पूरी पूरी कोशिश रहेगी पर मोबाइल हो जाएगा जम्मा तो चांसेस कम हैं कि मैं आपको अगर्शन करके आगे हैं और मेरे पास मेरे मोबाइल आ गया है तो में एक बास इतना हो सकता है उतना अपको दिखा सकती हूं थोड़ा बहुत बाकी तो अंदर तो एलाउड है नहीं सकते मुख्यद्वार संकट मोचन का और ये हैं अंट्री अब आपको बाबा भोले नात की बारात में लेके जाओंगी जी हां शिवरात्री पे बोले नात का जाता है बारात तो क्यों ना बनारस में आई हूं तो आपको बारात में शामील किया जाए राइट तो चलिए होते हैं शामील शिवरात्री पे बाबा भोले नात की ये घो कर्षार महादेश तो ये मेरी नेहा कजन है मेरी मौसी की बेटी जो मुझे टीका लगा रही है महादेव का और हम लोग तयार हो रहे हैं उनकी शिव भगवान की शादी में जाने के लिए और आप ये टीका देख सकते हैं और ये सब भी मेरी बेहने हैं आपको मैं दिखा दो ये सब मेरी कजन्स हैं जिनको नेहा टीका लगा रही है सब मुसे छोटी हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे टीका देख सकते हैं बहुत ही अच्छा फील होता टीका लगाते समय बहुत ज्यादा ये ले वे राफ जाव इये ब करना थेडि़िए ब करना थेडि़ि़ जाव इवार पती जाव आरमा थेडि़ ए दोस्कोपरात्व फकल ब कल आव अवानन खारत्या थावर के और चल जावद है कर दो कर दो और को कर दो रॉ को हारा हारी हार हारी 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 तो चलिए मैं आपको इसके बारे में भी बता देते हूं ये राम नगर में बरफानी वाले बाबा है जो की बरफ से बनाया जाता है भगवान की सारी अकरती जैसे अमरनात की शीव जी हो गए हमारा शिवरात्री का हो चुका है और ये मेरी बहना ये ठंड़ाई आप ठंड़ाई ना पियें तो कैसे मज़ा आएगा है कि नहीं बाबू बोलो तो मैं आपको इपर ठंड़ाई दिखा देती हूं अच्छे से तो ये अब महां शिवरात्री पर ठंड़ाई पीते वे चलिए अब मिलते हैं हम अपने नेक्स व्लॉग में वाई है हमारे बनारस की शिवरात्री का बराज कैसा लगा आप जरूर बताइएगा कमेंट्स करके बाएए